माराश्री के चर्णों में नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू माराश्री मेरा प्रेशन ये है कि कोई हमें कभी क्रोध में आकर या बहस में या हसी में ही कुछ बोल देता है तो वो बात तो 10 सेकिंड की होती है लेकिन कभी-कभी हम उसके पीछे 10 गंटे या 10 दिन भी हमारा मन दुखी करते हैं जिससे सामने वाले के प्रति हमारे मन में कड़वाहट तो आती ही है और हमारा मन भी बिनावज़ा दुखी होता है तो हम ऐसा क्या करें कि कोई कुछ नेगेटिव बोले तो उसको एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल सके और पॉजिटिव बोले तो उसे उसी तारीके से लेकर खुद में सुधार ला सके सामने वाला बोलता है इसलिए हमें ये प्रतिक्रिया होती है कि हम सुनते हैं इसलिए ऐसा होता है बोलो हाँ बोलो हम सुनते हैं इसलिए तो बोलने के लिए वो सुतन्त रहे सुनने के लिए हम सुतन्त रहे न बोलो कोई मुझे गलत न बोले मेरे हाथ में नहीं है पर कोई कितना भी गलत बोले मैं ना सुनू ये तो मेरे हाथ में है जो मेरे चित की सहजता को खंडित कर दे उसे वही रोकिये घर में अगर धुआ आने लगता है तो आप सबसे पहले क्या करती है खिर की दर्वाजे बंद क्यों धुआ आएगा तो क्या होगा गुटल होगी ना सुगंदी धवा आओ तो खोल दो धुआ बंद कर दो एंट्री क्यों फिर एक बात बोलता हूँ सड़क चलते कभी किसी पागल से पाला पड़ा पला होगा क्या कभी पागल मिलता है कभी उसने कुछ बोला बहुत कुछ स्वागत का गान गाया तो गालियां भी दी होगी तो पागल की गाली सुनी आपने उसके बाद आपके जीहन में उठल पुथल क्यों नहीं हुआ क्योंकि वो पागल है तो ये बात बोलो जो गलत बात गलत बात बोलता है वो समझदार कैसे होगा वो तो पागल है और पागल की बात से प्रभावित होने वाला भी समझवारी बात कितने समझदार हो आप आज से तै करने ना कि हम जिंदगी बार समझदारी से जीएंगे पागल पन को अपने उपर हावी कभी नहीं होने देंगे जीवन धन हो जाए कर दो आज समझदारी बात